जब कि आज़ा दो ज़ी दाले की ओम नमपार बती पाते हार हार माहा देव आज सरदार बल्लवाई पटेल जो लोह पुर्ष्टेम की जनती भी है और उनके जो फैसले हैं वो हिंदोस्तान जानता है यही उमीद हमें अमिशा के उपर भी है कि अमिशा जी आभी हो मिनिस्ट है और नरिंदर वाई मोदी जी की सरकार हो और पाकिस्तान जिंदाबाद बो जाए और रहना जम्मू में हो और पाकिस्तान के गुन गाने हो तो मैं यह समझता हूं कि यह अपनी चले बहुत देर हो गई चलाते हुए इनको संत समाज की अंदर भी रोश है तो पहले तो मैं सभी से आप से मैं परिश्य करा दूं कि हमारे जहां कीता बबन में जो बहु लोग निहत्थों पे बार कर रहे हैं और जो लोग मंद्रों की मूर्तिय तोड़ रहे हैं कश्मीर के अंदर हमने कहा था उनकी जगे जेलों में नहीं हैं उनकी जगा कबर में है और इस मोधी सरकार नहीं उनको कबर तक पोचाना है तो मैं आज जो जन्ती सरदार बल्लबाई पटेल जी की है पूर्ण रूप से अमिशाजी के उपर भी और सरकार के उपर भी विश्वाश रखते हैं संसमाज कि जो लोग देश के प्रती नहीं है उनकी जगा हिंदोस्तान में भी नहीं है खाना हमारा हिंदोस्तान का और गुन खाने डाक्टरों की सीटें लेकर के नारे मारेंगे जे जितने लोग हैं वहां कहा गया के पत्थरबाज है वेरुजगारी है इनको नोकरी दी जाए अब इनको तो हमने सीटें दी थी डाक्टरों की के डाक्टर बनेंगे छरीर बचाए बगवान का दूसरा रूप है और ये पाकिस्तान जिंदाबाद कहेंगे इनकी मानिता रद करनवानी है इनकी ऊपर केस रिजिस्टर करवा के ये लोग अंदर होने चाहिए हां ये हमारी मांग रही कि जो कश्मीर के अंदर हमारा संसमाज है कहीं उसके उपर अगर किसी ने ट शम्ता है आपने बहुत अशेकार है जम्मू के अंदर आपने की हैं हमें अपनी वेल्ट फोर्स जो है चाहे वो सीमा शुरक्षाबल है चाहे सी आर्पी है वी एस एफ है और इंडियन आर्मी है और जम्मू कश्मीर की पलीस है इसके उपर पूर्ण रूप से हमें विश्वा